जै जिनेंद्र बंधू, स्वागत है सभी का। जिसमें मंगल सानिध्य प्राप्थ हो रहा है परंपूर्ज देवुष्टमन आचार्य श्री कुशाग्र नंदी गुरु वर्य जी का वसाथी कारिक्रम को अतिभव्यता पूर्वत संपन्न किया जा रहा है प्रखर वक्ता ज्योतिर्विद देवेंद्र विजय स्वामी जी क कुशल निर्देशन में आज के कारिक्रम का शुभारं भुविराजमान भगवान जी के पंचांडरत अभिशेक एवं शान्तिधारा का आयोजन किया गया जिसमें सौधर्म इंद्र बनने का सौभाग्य श्री नरेंद्र जी चेबोडिया गोप्राप्रुआ चलाब शेतं करोमी साहा करोमी साहा करोमी ओम नमा सिदेश प्या इवीत्रा गैनवा ओम नमारते भगवते श्रीमते कल्यान मंदर पास्तितंगराय द्वाद गन परविष्टताय सुकल ध्यान पवित्राय सर्वग्याय स्वयंभवे सिथाय बुधाय परमात्मनी परमशुकाय तुलुकमाताय अनंत संसार चक्रपरिवर्दन आनंत दस्टन आनंत ग्यान आनंत विर्यान शुकाय सिद्धाय त नृच्वी वियां निया पुर्मु संगष्या, माम, देव संगष्या, नेरेंजर जी, कम्ला, राकेष, शालीनी, मुकेष, आरउ, खानाक, चुपल्या, सब परिवारश्या, माम, हृॹ। बच्त जन परिवारश शर्वे जन आनम उप्सर्ग विनाशनाय गाति कर्म नाशनाय अगाति कर्म नाशनाय आम्रूम् देविश्रमन महातपस्वी जैन जिगत के कोहीन आचारे सम्नार स्री कुशागरण दि गुर्देश चरनकमलब्य अनर्गमदब राप्ते अर ज्यम निर कारिक्रम में आगे पूजन विधान की मांगलिक क्रियाओं को भक्तों द्वारा विधे विधान के साथ पूर्ण किया गया दर्म सस्ती सस्ती जी शांती ओम निमिती जनेंद्र सस्ती मंगल विधान परी विष्पान जलेक्षपेत हाँ गलतन तु निर जंग स्रेन पूश्प पिज अंकर रवि अंग्नि गाम जब जल वायो चारन रुषिगन सस्ती सदा हो न चरनो में अनु महालगु धुरु रिति दारी सकामरु पीत्व वशित्व दारी वर्दमान बल्ल के दारी गुरुवन सस्ती सदा हो न चरनो में इती परमश सस्ती मंगल विधान परी अरव रब्तर रिग्यम निरपामिती श्वाह ओम रिम्स्री अरिहत्सिता आचारु पादे सर्वसादू जिन धर्म जिनागम जिनचैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्चैत्च चन्तम निरोपामितेश्वा, ओम्स्री अर्यांत सिध आचारुपादेशिस अर्वसाधू, जिन धर मशिना अगम जिन चैत्या छैत्या लेविन महा, शुदार मुख्षपल परापतेश्वा, पल्म निरोपामिते श्वाह, ओम्रेम्स्री अरिहंत सिधा चार पादै सरुसा दू जिन्दार्म जिनागम जिने चैता चैता ले बेन महा अरिके बता प्रापते रिग्यम निरपामिते स्वाहा ओम्रेम्स्री चतरोशी तिर्टांकर सर्व पंचकलाम प्रापते बया अरिके प्रापते रिग्यम निरपामिते स्वाहा पतारोपारस नाथ जी उमामा देवी राथे ला तारे चर्णे आया आए वामा देवी ना थेला तारी चरणे आया आई हुमारे मनने में चाकी एक आस जी जा वादे आंगनिये पदारो परशनात जी वादे आंगनिये पदारो परशनात जी परशनात जी आनास कियाई गुणे अनन्त मेवास कियाई पीति नाग सनुरत्यतेश परमाटार्ड़ा ओम्रेम्श्री मंगल गरश्न वानकैस्री वास पुझ जनेंद्रा अत्र अवतर अवतरत समवसत आवाणनंं अत्र तिष्टो तिष्ट ठटसापनंं अत्र ममसन नहीतो बववशत सनधी करिनंं जय हो विनल श्रहिए फोलात अ कही हुदु अफ़य कोला बाह्या नहीं आईडालर जिला का टैनल Kr 5 अर्ग्यम्निर्बाम्ते श्वाह। अर्ग्यम्निर्बाम्ते श्वाह। अर्ग्यम्निर्बाम्ते श्वाह। अर्ग्यम्निर्बाम्ते श्वाह। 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 अर्ग्यम्ते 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 श्वाह। मनुष्य के जीवन में सबसे अमुल्य चीज ये है कि हम क्या भुलाया जा सकते हैं। क्योंकि आदमी सीखने के चक्कर में इतना सीख चोका है कि उसे अब छुप कराने के लिए भी बड़ी कोशिश करने हैं। बड़ा कठीन प्रयास है क्योंकि जीवन में रिशी मुनी जितने भी हुए ये अपने जीवन में उन्होंने कुछ बोलने की कला नहीं सेखी बलके उन्होंने जीवन में कैसे शांत रहा जाए ये कला सेखी और हम लोग उल्टा करते हैं हमारे जीवन में हम लोग अगर कोशिश करके भी हम चाह के भी कितने गंटे का मौन हो सकता है हमारा क्यूकि मनुष्र के बास में वह पेशन्स ही नहीं है करते रहो जीवन में सब कुछ करना ही करना है, ना उस insists मन शान्त है, ना उसका वचन शान्त है, ना उसकी काया शान्त है अब बताओ, अब एक गंडे के लिए बैढते हो तो आपके शेरिर के कितने पार धिल रहे होते हैं किसी की अगर कुछ भी नहीं है, लास्ट में इतनी सारी क्रियाएं, इतने सारे ध्यान आ गएं, इतने सारे योग आ गएं, इतने सारे साधना आसन आ गएं, लेकिन वेक्ति उसके बावचूद भी अपने जीवन में अभी तक शान्त हो ही नी रहा बताओ यह सारी व्यवस्ता किसे लिए हैं? दन दवलत पाने के लिए? स्वर्ग मोक्ष पाने के लिए? जीवन में शांत होना ही सबसे बड़ा स्वर्ग है अगर अब जीते जी शांत नहो सको, तो फिर अगला स्वर्ग भूल जाना वविश्य में कोई स्वर्ग नहीं मिलने वाला सभी सदस्यों एवं भक्तों ने दीप प्रजवलित कर दीप अर्चना संपन किया ोम रिंब भव समदुरपात यंत रणाय कल्यान मंदर तर तनेंदराय नम हा अम्रे मुषित रुबाय क्लें महा बिजक्सर से स्री कल्यान मंदिर पारिशना जनेंदराय नमहा अम्रे बरम नंदे कुनाय कलें महा बिजक्सर से स्री कल्यान मंदिर पारिशना जनेंदराय नमहा दीप निर्भामधी श्वाःonces ethanol्स्थन पक्लिम्हा विजागसर विचाहि dzieci्ां मंदिर्भारोना जनेंद्रा नहा अ OUT बूद शुद्धे अक्लिम्हा विजागसर सै श्रीकल्यान मंदिर्भारोना जनेंद्रा नहा नहा ह hist दीपमनिर पामति स्वाहा प्रखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखेखे अब समय था जब उपस्थित भक्तों ने मंगल आती कर गुरुवर एवं जिनेंद्र प्रभु के गुण गान गाए अमने निजनयनों से देखि मूरत आच अनों की मोक्ष महल के जाने को या राघ बताती छोकि प्रभुचि राघ बताती छोकि पनमंडित की प्रति भिंबन की मनहर शुबदीप जनाये हो हम आज होतारे आरदिया दे दुश मणया चार गुरु की आरत करने आये हैं अप्राजुत है दर्श तुमारा हम सब मंगल गार गुरुवर की चर्णों में नमन रिश्वर की चर्णों में नमन गुरुवर जी गुरुवर जी प्रादे प्रादे गुरुवर जी गुरुवर जी तुमारा हम सब मंगल गार गुरुवर की चर्णों में नमन रिश्वर जी तर्शकों कुछ इस प्रकार से आज के मंगल मयक कारिक्रम का समापन किया गया आज के लिए इतना ही कल पुनह होंगे उपस्त 51 दिवसिय अखंड आराधना कारिक्रम के अगले दिवस की मंगल क्रियाओं के साथ दब तक के लिए जै जिनेंद्र झाल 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 झाल